हेलो दोस्तों, क्या हाल है आप लोगों के। तो आज ये जो वीडियो मैं बना रहा हूँ, ये बना रहा हूँ अपने एक्सपीरियंस को लेकर, जिसके अंदर मैंने देखा हुआ है कुछ चार्टर्ड अकाउंटेंट जो होते हैं वो काफ़ी कम पे पे काम करते हैं और उसका रीज़न मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करूंगा। और ये जानना आपके लिए भी ज़रूरी है कि कौन से ऐसे चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं जो इतने कम पे पे काम कर रहे हैं। जैसे आप देखो कई चार्टर्ड अकाउंटेंट पच्चीस हज़ार तीस हज़ार पे काम कर रहे हैं और ये देखकर ना कई जो स्टूडेंट्स होते हैं या फिर जो मतलब आर्टिकलशिप के अंदर हैं वो लोग डर जाते हैं और कहते हैं कि यार हम इतनी मेहनत कर रहे हैं, चार पाँच साल भी लगा रहे हैं इस कोर्स के अंदर, क्या भैया मैं पचास पच्चीस हज़ार रुपये कमाऊंगा, क्या तीस हज़ार रुपये कमाऊंगा या कमाऊंगी। तो ये चीज़ क्लियर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आप लोगों के लिए कि क्या CA इतना ही कमा रहे हैं आजकल मार्केट के अंदर, है ना, क्या दिक्कत है CA के साथ, मतलब ऐसा क्यों हो रहा है कि पच्चीस तीस हज़ार रुपये कमा रहे हैं, ठीक है। तो मैं अपने एक्सपीरियंस के साथ आप लोगों को ये चीज़ें मैं बताऊंगा, ठीक है, जो कि मेरे पास अराउंड अराउंड छः साल का आफ्टर क्वालिफिकेशन और तीन साल का आर्टिकलशिप का, ठीक है। तो एक्सपीरियंस के साथ मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कौन से ऐसे सीएज हैं जो पच्चीस और तीस हज़ार की कैटेगरी के अंदर फॉल करते हैं, सो that आप उस कैटेगरी के अंदर फॉल नहीं करो, ठीक है। तो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आप जब देखोगे मार्केट के अंदर पच्चीस से तीस हज़ार जो सीएस कमा रहे होते हैं, जब आप उनसे बात करोगे ना तो आपको बात करके पता चल जाएगा कि भाई ये इससे ज्यादा डिजर्व ही नहीं करते हैं। मैं आपको ऑनेस्टली बता रहा हूं, वो कौन होते हैं जो पच्चीस से तीस हजार रुपये कमाते हैं। One of the reason, main reason जो है कि आर्टिकलशिप के अंदर डमी आर्टिकलशिप करी होती है, जो कि फैक्ट है भाई। कुछ ऐसे लोग हैं आज भी जो डमी आर्टिकलशिप कर रहे हैं और उनका पर्पस सिर्फ एक होता है कि सबसे पहले उनको CA क्लियर करनी है। यस, CA प्रायोरिटी होनी चाहिए, बट भाई इतनी प्रायोरिटी मत बनाओ ना कि उसका जो मेन जो मकसद है वही फुलफिल नहीं हो। आप क्या कर रहे हो, एक तरीके से कॉरेस्पॉन्डेंस कोर्स कर रहे हो। कॉरेस्पॉन्डेंस कोर्स करने के बाद आपके पास क्या आ रहा है, आपको अकाउंट्स करना आ गया, टैक्स का बेसिक आ गया, आपको पच्चीस हजार से ऊपर कौन देगा? अगर आपको ये चीजें आती है भैया फिर तो बीकॉम वाला सही है। आपको जो मिलता है वो किस चीज का मिलता है, आपके आपके एक्सपीरियंस का, जो तीन साल का एक्सपीरियंस होता है, जो आपके पास कॉर्पोरेट कल्चर का एक्सपीरियंस होता है, उसका पैसा मिलता है आपको, और वो आपने लिया ही नहीं। तो भाई पच्चीस हजार रुपए से ऊपर कौन क्यों देगा? और मैं तो पच्चीस हजार रुपए हायर साइड बोल रहा हूं, ऐसे डमी वालों को तो पंद्रह पंद्रह हजार मैं, मैंने खुद दस दस हजार रुपए पे काम करते हुए देखा है ऑनेस्टली। जो लोग इस तरीके से डमी करते हैं, जिनको कुछ नहीं आता भाई, वो नहीं, उनको कोई भी पैसा देने के लिए रेडी नहीं होता, और वो CA फर्म के अंदर जाते हैं, क्वालिफाई करने के बाद उनको दस दस हजार रुपए की जॉब मिलती है फिर उसके बाद। तो ऐसे लोगों को आप देखोगे जो पच्चीस तीस हजार रुपए की कैटेगरी के अंदर आ रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज सबसे पहले तो आप क्लियर करो कि ऐसे जो chartered accountant, if you are a capable chartered accountant, capable क्या होता है, है ना, आ, वो हम बात करेंगे। If you are a capable chartered accountant, आपके पास वो नॉलेज है, एक्सपर्टीज है, then आपको कोई नहीं रोक सकता भाई आगे बढ़ने से। तो CA is one of the best profession, क्योंकि आप देखो ना इसका आरओई कितना ज्यादा होता है। आप कोई भी ना CA सबसे पहले तो देखो ये चीज तो है, आप कोई भी CA भूखा मरता हुआ नहीं देखोगे, ठीक है। डाउन डाउन द लाइन चार पांच साल बाद वो पच्चीस तीस हजार वाले भी होंगे ना, वो ऊपर उठ जाएंगे कहीं ना कहीं, क्योंकि उनको इस तरीके का काम मिलेगा, उनको कहीं ना कहीं कुछ चीज़ें देखने को मिलेंगी, वो कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत ऊपर उठ जाएंगे। मैं नहीं कह रहा कि उनके साथ आप वो जो जो आर्टिकलशिप करके लाए हैं अच्छी, उनके साथ कंपीट कर पाएंगे, नहीं कर पाएंगे भाई वो लोग कभी भी कंपीट, ठीक है, वो वैसे के वैसे ही रह जाएंगे। तो नाउ द पॉइंट इज कि वो उठ जाएंगे। कहने का मतलब ये है कि कहीं ना कहीं उनकी जो सैलरी होगी वो over the period of time obviously increase होगी, ठीक है, क्योंकि उनको जैसे जैसे एक्सपीरियंस मिलेगा। लेकिन इनिशियल ईयर्स के अंदर कोई भी उनको, क्योंकि क्या होता है ना, आप जब आर्टिकलशिप के अंदर होते हो तो लोग भी आपको सिखाना चाहते हैं, आप पूछ सकते हो डाउट, लेकिन जब आप CA बन जाते हो ना तो आपको खुद को शर्म आएगी कि बेसिक चीजें पूछने में कि यार मैं ये चीज पूछ रहा हूँ क्या सोचेगा ये, जो आर्टिकल फर्स्ट ईयर आर्टिकल से पूछ रहे होते हैं कई सीएज, ठीक है। मैंने अपने आपको मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस के थ्रू बता रहा हूँ ये चीजें। तो कहीं ना कहीं उनको बेइज्जती फील होती है कि यार ये क्या चीज सोचेगा मेरे बारे में। मैं ये नहीं बोल रहा कि आके उन्होंने मेरे को बताया कि मैं डमी हूँ, कभी कोई किसी को नहीं बताता कि मैं डमी हूँ, बट लेकिन पता चल जाता है कि भाई ये इस तरीके से जो जिस तरीके से क्वेश्चन पूछ रहा है ये कहीं ना कहीं इसकी दिक्कत रही है। अब नाउ द पॉइंट इज कि एक तो ये चीज हो गई, एक ही कैटेगरी के लोग हो गए जो इस तरीके से अर्न करते हैं, ठीक है, सबसे पहली चीज। नाउ सेकंड कैटेगरी के लोग कौन होते हैं? देखो यार, लेकिन उनके उनकी गलती नहीं होती वहां पर, लेकिन कहीं ना कहीं उनकी भी गलती होती है। अब सेकंड चीज क्या है कि उन्होंने आर्टिकलशिप ही ऐसी स्मॉल साइज फर्म से करी होती है जहां पे उनको काम ही बहुत बेसिक सीखने को मिलता है। इंडिविजुअल की आईटीआर फाइल कर दी, जीएसटी रिटर्न फाइल कर रहे हैं, ठीक है। तो यार आप देखो ना, अगर आप ऐसे बेसिक काम कर रहे हो, सबसे पहली चीज अगर आप ये बेसिक आईटीआर इंडिविजुअल की आईटीआर फाइल कर रहे हो या फिर जीएसटी आप कर रहे हो, ठीक है, बेसिक आरओसी का काम कर रहे हो, तो यार ये तो मैं किसी अकाउंटेंट से भी करवा सकता हूं, है ना, पच्चीस हजार तीस हजार वाले से, तो मैं आपको ज्यादा क्यों दूं? ऑब्वियसली मैं आपको ज्यादा क्यों दूं? तो आपको बेसिक काम आता है, आपने बेसिक चीज ही करी है, तो लोग क्यों करते हैं ऐसा? क्योंकि वो डरते हैं बड़ी सिटी में आने से, ठीक है, आ, कहीं ना कहीं उनके मन में फियर होता है। तो यार देखो, अगर आप स्मॉल स्मॉल टाउन से हो तो आपको ऑलवेज ट्राई करना चाहिए कि देखो थोड़ा बहुत दिक्कत होती है, yes I know, but always try for bigger things, ठीक है, try for big four big six firm. अगर एक बार जब आप वहां से एक्सपोजर लोगे तो कोई भी आपके लिए लिमिट नहीं है अर्न करने की, ठीक है। आप जो कैंपस के अंदर भी सुनते हो ना, बड़े बड़े जो पैकेजेस लगते हैं, मेजरली आप देखोगे उसके अंदर से जो बड़ी फर्म से जो आर्टिकल्स होते हैं उनके लगते हैं। क्यों क्यों उसके बारे में बात करेंगे, आपको मैं बताऊंगा, लेकिन अभी के लिए सिंपल सा मेरा मुद्दा यही है कि भाई जो दो कैटेगरी के हमारे पास लोग हो गए, एक जो डमी आर्टिकलशिप करके आ रहे हैं, सेकंड जो लोग हैं जिन्होंने स्मॉल टाउन से स्मॉलर फर्म जहां पे सिर्फ बेसिक काम हो रहा है वहां से आर्टिकलशिप करी, जहां पे कॉर्पोरेट कल्चर ही नहीं होता यार, जहां पे कॉर्पोरेट कल्चर ही नहीं होता। कुछ CA फर्म्स ऐसी होती हैं स्टाइपेंड देके स्टाइपेंड वापस ले लेती है। फैक्ट हो रहा है ये चीजें, है ना, जो जो फैक्ट है, हर्ष ट्रूथ जो है हमारी इस कम्युनिटी का, वो मैं आपको बता रहा हूं कि कुछ लोग हैं ऐसे जो देते हैं स्टाइपेंड और स्टाइपेंड वापस ले लेते हैं, ठीक है। कई लोगों से मैं सुनता रहता हूं ये चीजें। तो ये चीज है, है ऐसा मार्केट के अंदर, और इन्हीं चीजों की वजह से है ना हमारा जो प्रोफेशन है वो ग्रो नहीं कर पा रहा है, ठीक है, इन्हीं कुछ लोगों की वजह से हमारा प्रोफेशन ग्रो नहीं कर पा रहा है। तो ये चीज से थोड़ा सा रहना है। अब हमने बात कर ली कि किस रीजन की वजह से हमारी जो CA की सैलरी होती है वो कम रहती है। अब कैसे इसको बढ़ाना है और अगर आप इवन स्मॉल टाउन में भी हो तो किस तरीके से आप उसके अंदर बढ़ा सकते हो, तो उन सब चीज़ों के बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले तो यार देखो, देखो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होती है, टेक्निकल ठीक है, ठीक है, आपने टेक्निकली जो भी सीखा जैसे भी सीखा वो सारी चीज़ें ठीक है। अल्टीमेटली जो मैटर करता है ना, उस चाहे आप स्मॉल टाउन के अंदर काम कर रहे हो या बिग फर्म के अंदर काम कर रहे हो, अल्टीमेटली जो मैटर करता है वो करता है आपका कॉन्फिडेंस, आपका एटीट्यूड टूवर्ड्स वर्क। आपको ऑनेस्टली ये चीज बता रहा हूं, ठीक है, आपने स्मॉल टाउन से करी है और अगर आपके पास वो कॉन्फिडेंस है और अगर आपके पास वो एटीट्यूड है, आप कॉन्फिडेंस के साथ अपनी कम्युनिकेट कर सकते हो, चीजों को प्रेजेंट कर सकते हो, तो आपको कोई नहीं रोक सकता, आपके पास अच्छा पैकेज लग जाएगा, ठीक है। क्यों मैं ऐसा बोल रहा हूं, पहले मैंने, लेकिन भैया आप तो पहले कुछ और बोल रहे थे, स्मॉल टाउन से कर रहे हो, तो भाई स्मॉल टाउन से अगर आप कर रहे हो ना तो आप उस लेवल पे जो मैं आपको बता रहा हूं, जो आपके कम्युनिकेशन कॉन्फिडेंस, वो गेन ही नहीं कर पाते, ठीक है, क्योंकि वो कहीं ना कहीं आप समझो ना स्मॉल टाउन से कर रहे हो, बेसिक इंडिविजुअल लोगों से आप मिल रहे हो, ठीक है, लाला टाइप लोगों से, लाला टाइप लोगों से मिल रहे हो, दुकान वालों से मिल रहे हो, तो इन सबसे क्या कॉन्फिडेंस गेन करोगे? दुकान वालों से तो आप पहले ही मिल रहे थे CA करने से पहले, तो उनसे क्या कॉन्फिडेंस गेन करोगे? But when you will be going for big four firm, big six firm, तो आप बड़े बड़े कॉर्पोरेट के लीडर्स के साथ मिलते हो, बैठते हो, उठते हो, तो कॉन्फिडेंस ऑटोमेटिकली बिल्डअप होगा ना, समझो। तो अगर आप स्मॉल टाउन से हो, स्मॉल फर्म के अंदर कर रहे हो, अगर वो ये चीज कॉन्फिडेंस गेन कर सकते हो तो वेल एंड गुड, जो कि पॉसिबल मेरे हिसाब से तो नहीं है, बट अगर आपको लगता है कोई चीज पॉसिबल है तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओ और, और लोगों को भी पता चलेगा, सो that अगर जो लोग ऐसे स्मॉल टाउन से कर रहे हैं तो उनको कहीं ना कहीं इस चीज का एक्सपोजर मिल सके। बट मेरे हिसाब से तो I don't think कि वहां पर इस तरीके से अगर आप स्मॉल टाउन से कर रहे हो तो वहां पे ये चीज दिक्कत आएगी आपके लिए। तो ट्राई करो एक बड़ी सिटी के अंदर जाके बड़ी फर्म को ग्रैब करो, सो that आपके अंदर वो कॉन्फिडेंस आ सके, ठीक है, कॉन्फिडेंस आ सके। आप नेटवर्किंग, नेटवर्किंग बहुत इंपॉर्टेंट होती है। आप उस जगह पे जाओगे, लाला टाइप लोगों से आप मिलोगे, दुकान वालों से मिलोगे, वैसी नेटवर्किंग होगी आपकी। बट आप जब एक बिगर फर्म के अंदर जाओगे, बड़े-बड़े लोगों के साथ उठोगे बैठोगे, तो वैसी नेटवर्किंग होगी जो कि काम आएगी आपके फ्यूचर के अंदर भी, है ना। हमें थोड़ा सा डर लगता है, हमारे पेरेंट्स को थोड़ा सा डर लगता है, बट आप एक बार समझाओगे, चीज़ों को बताओगे कि भाई कितना इंपॉर्टेंट है आपके लिए ये चीज़, तो उनको भी समझ में आएगा। और articleship one of the most important phase है, क्योंकि क्या होता है ना, ये जो ये जो एज होती है हमारी 18 से 20, 22, 21 साल, है ना, तो इसके अंदर क्या होता है कि आपको जिस तरीके से मोल्ड कर दिया जाता है, आपके पास टाइम होता है, आप मोल्ड हो सकते हो और चीज़ें को बेटर कर सकते हो, ठीक है। लेकिन जब आप एक बार एक एज में आ जाते हो 25-26 साल, उस एज के अंदर मैं नहीं कह रहा कि नहीं हो सकती चीज़ें, येस ऑब्वियसली हो सकती है, बट वहां पे कहीं ना कहीं थोड़ी सी डिफिकल्टी होती है चीज़ें अडॉप्ट करने में, क्योंकि आपने क्या करा, जिस समय सीखने का टाइम था उस समय आपने आपको बैक मतलब बैक फुट पे रखा, और बाद में जब 25-26 साल के हो गए आप, वैसी आपकी पर्सनैलिटी बन गई, आप लो कॉन्फिडेंस है आपके अंदर, तो वैसे ही रह जाओगे। जैसे कई आप चार्टर्ड अकाउंटेंट से मिलोगे, पाँच पाँच छः छः साल के, मैं मिलता रहता हूँ इसलिए मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, पाँच छः साल का एक्सपीरियंस हो जाता है, कॉन्फिडेंस बड़ा ही कम रहता है, लो कॉन्फिडेंस रहता है, क्योंकि उन्होंने उस माहौल के अंदर काम ही नहीं करा।
ठीक है। तो अगर आपका कॉन्फिडेंस लो है तो आपको अगेन कॉन्फिडेंस लो है, आप अपने आप को प्रेजेंट नहीं कर पा रहे हो, कम्युनिकेशन आप नहीं कर पा रहे हो चीजों के अंदर, तो आपकी जो पे है, पे स्केल पे बहुत बड़ा इंपैक्ट आता है इसका, ठीक है। आप टेक्निकली जितने मर्जी साउंड हो, लेकिन अगर आप ये कॉन्फिडेंस नहीं आपके पास, कम्युनिकेट नहीं कर सकते, आपका पे स्केल हमेशा कम रहेगा, क्योंकि आपको बड़ी फर्म हायर ही नहीं करेगी। अब आप अपने थॉट प्रोसेस को अगर आप नहीं बता पा रहे तो आपको बड़ी फर्म हायर ही नहीं करेगी, ठीक है। तो यहाँ पर जो फर्क पड़ जाता है, अब स्मॉल टाउन के अंदर अगर आप आर्टिकलशिप कर रहे हो और एक बड़ी फर्म के अंदर अगर आप आर्टिकलशिप कर रहे हो, तो पूरा जो ओवरऑल जो गेम है वो है कॉन्फिडेंस और कम्युनिकेशन का, अपने आप को किस तरीके से प्रेजेंट कर पा रहे हो। टेक्निकल के अंदर अगर आप बड़ी फर्म से भी आर्टिकलशिप कर रहे हो ना, और आपको वो कॉन्फिडेंस गेन हो जाएगा, भले आपकी टेक्निकल थोड़ी सी ऊपर नीचे हो, लेकिन आप जब कॉन्फिडेंस के साथ बोलोगे ना, कोई क्वेश्चन भी पूछेगा इंटरव्यूअर कि ये ऑडिट के अंदर ये कैसे करते हैं, तो आप कॉन्फिडेंटली अगर आप बोलोगे कि सर इसके बारे में तो मेरे को आइडिया नहीं है बट I will learn, ठीक है, इस तरीके से भी आप कॉन्फिडेंटली बोलोगे ना तो इंटरव्यूअर को अच्छा लगेगा। लेकिन अगर आपको नहीं, अगर आपको आता भी है और आपने मतलब आपका कॉन्फिडेंस नहीं है, आप डरते डरते हुए बोल रहे हो, ठीक है, मतलब हकलाते हुए बोल रहे हो, डरते हुए बोल रहे हो, तो वो आपको वैसे रिजेक्ट कर देगा। तो समझ रहे हो आप, मतलब पूरा जो गेम होता है वो पूरा गेम होता है कम्युनिकेशन का, कॉन्फिडेंस का। आपको मैं मतलब लिटरली ये चीज बता रहा हूं, ठीक है, आप कॉन्फिडेंस हो आपके पास, कम्युनिकेशन आपकी स्किल्स अच्छी हो, टेक्निकल कहीं ना कहीं छुप जाता है, लेकिन टेक्निकली आप स्ट्रांग हो, कम्युनिकेशन नहीं है, प्रेजेंट नहीं कर पा रहे, अपने आप को बोल नहीं पा रहे ठीक से, ठीक है, पर्सनैलिटी खराब है, तो वहां पे वो कहीं ना कहीं वीकनेस आ जाती है आपकी, ठीक है। तो ये चीज पूरा गेम जो रहता है वो इस चीज का रहता है। अगर आप, अगर आप जो भी जहां से भी आर्टिकलशिप कर रहे हो या करने वाले हो, अगर आप, आप चाहते हो कि आपका पे स्केल अच्छा हो, आप लाइफ के अंदर अच्छा करो, तो work on your presentation, communications, these things, ठीक है, ये फ्यूचर के अंदर काम आने वाली है। Technical over the period of time you will improve, ठीक है, टेक्निकल जो है, लेकिन जब ये कॉन्फिडेंस, सेल्फ कॉन्फिडेंस जो है वो इसी से आएगा, आपकी कम्युनिकेशन और पर्सनैलिटी से, और इन सब चीजों के बेसिस पे ही आप अपने आप को ओवरऑल डेवलप कर पाओगे। और जो पूरा फर्क होता है, आपको मैं बता रहा हूं, पूरा जो फर्क होता है वो इन्हीं दो चीजों का होता है। क्योंकि जब आप खुद सोचो, आप, आप, आप खुद सोचो, आप एक पर्सन से मिल रहे हो, ठीक है, आपको डर जब लगेगा जब यार सामने आप पर्सन से मिल रहे हो, आपको डर जब लगेगा जब वो कॉन्फिडेंट होता है। समझना, सोचना, सोचना इस चीज को, जब सामने वाला बंदा कॉन्फिडेंट होता है ना तो आपको डर लगता है कि यार भले उसको नहीं पता हो कुछ भी, लेकिन जब वो कॉन्फिडेंट होता है ना तो कहीं ना कहीं आपको डर लगने लगता है कि यार जब कुछ क्वेश्चन पूछ रहे हो या कुछ चीज डिस्कस कर रहे हो उसके साथ, लेकिन जो सामने वाला बंदा कॉन्फिडेंट नहीं होता ना, वो भले उसको कितना मर्जी पता हो, आपको लगता है कि ठीक है यार कर लेंगे, इसको संभाल लेंगे, ठीक है। मतलब यहाँ पे मैं मतलब कोई भी जनरल चीज की बात कर रहा हूँ, किसी भी चीज को आप डिस्कस कर रहे हो किसी के साथ, तो ये माइंडसेट रहता है हमेशा ऑलवेज, ठीक है, तो ये चीज रहती है। अब नाउ अगर आपकी कम्युनिकेशन भी अच्छी है और टेक्निकल भी दमदार है तो भाई फिर तो क्या बात है, फिर तो जो आप देखते हो ना बड़े-बड़े जो पैकेजेस होते हैं, ठीक है, कैंपस के अंदर, वो उन्हीं लोगों के लगते हैं, ठीक है, उन्हीं लोगों के लगते हैं जो यहाँ पर कम्युनिकेशन भी स्ट्रांग होती है, टेक्निकल भी जो स्ट्रांग होते हैं, टेक्निकली बहुत स्ट्रांग होते हैं जो टेक्निकली, और कम्युनिकेशन भी स्ट्रांग होती है, तो उनकी एक अच्छा पैकेज लगता है, ठीक है। और टेक्निकली कैसे स्ट्रांग होना है, जैसे आप अगर आप आर्टिकलशिप अभी स्टार्ट करने वाले हो तो आप try for bigger firm, big four firm, ठीक है, और बिग सिक्स फर्म। तो अगर आपको उसके लिए जैसे मेरे कुछ कोर्सेज हैं, आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हो ऑडिट के अंदर, स्टैट ऑडिट के अंदर, इंटरनल ऑडिट के अंदर। आप यूट्यूब पे वीडियोस भी देख सकते हो इफ यू वांट, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं जो आपको कहीं ना कहीं हेल्प करेंगी आपको बड़ी फर्म के लिए, ठीक है, आपको वहाँ पे सेलेक्ट होने के लिए, ठीक है, हेल्प करेंगी। तो ऐसी बड़ी फर्म के अंदर जब आप आर्टिकलशिप करते हो तो यार ऑब्वियसली वो जो कॉन्फिडेंस होता है वो बिल्डअप होता है, और जो टेक्निकली जो आप चीज़ें, मतलब जो आप थ्योरेटिकली पढ़ते हो वो वहां पे प्रैक्टिकली चीजें आपको देखने को मिलती है, एक्चुअल में देखने को मिलती है, ठीक है। मैं नहीं कह रहा मिड साइज या स्मॉल फर्म के अंदर नहीं मिलती है, लेकिन बिग फोर फर्म के अंदर आपको बहुत अच्छा एक्सपोजर मिलता है इन सब चीजों को लेकर। तो मैं आपको ऑलवेज रिकमेंड करूंगा ट्राई फॉर that thing, बड़ी फर्म, ठीक है। तो ये चीजें हैं यार मेरे हिसाब से, ये चीजें थी और ये मेरा experience था जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर करा अभी तक का। बाकी इसको लेकर जो भी आपका डाउट है आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हो, आपका जो भी होगा मैं रिप्लाई जरूर दूंगा। बाकी होपफुली आपको वीडियो पसंद आई होगी, वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। बाकी मिलते हैं इसी तरीके की अपकमिंग वीडियोस के अंदर। और अगर आपका कोई भी और चीज़ है जिसके अंदर आप चाहते हो कि मैं किसी और पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाऊं तो वो भी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हो। नेक्स्ट टाइम उसको भी कवर कर लेंगे। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you so much.